सानन्स का सुभाव शान्थ होता है। आप अक्सर नसल का वरणन करने के लिए इस्तिमाल किये जाने वाले कठोर, शान्थ और मीठी शब्दों को सुनते हैं तिस इंज से अधिक लंबे और काफी वजन के साथ सानन को बक्री की दुनिया का कुमल विविशाल काय माना जा सकता है विभिन नसलों में से सानें देरी बक्री दुनिया में सबसे व्यापक रूप से वित्रित डेरी बक्री है और इसकी प्रचोर मात्रा में दूधुत पादन, कठोर्ता और शान्थ, मीठी प्रकृति के लिए मूल लिवान है, शुद्ध सफेद रंग, सानन्स भी डेरी ब होता है, इसमें सफेद त्वचा और एक छोटा सफेद कोट होता है, कुछ छोटे रंजित क्षेत्रों को सहन किया जा सकता है, बच्ची वह महिलाएं आसानी से पाल सकते हैं, वर्तमान में बक्री व्यवसाई की लोकुप्रियता तथा सफलता की अंदाज इस बात से लगाय जा सकता है कि देश के विभिन प्रांतों में इसका व्यवसाई ग्रण हो रहा है, और द्योगिक घराने और व्यवसाई बक्री पालन पर प्रशिक्षन प्राप आगे रहे हैं और बड़े बड़े बक्री फाम सफलता पूर्वत चल रहे हैं, भारत की क्रिशी आधार व्यवस्था में बक्री जैसा छोटे, आकार का पशूगी महत्पून योगदान दे रहा है, विगत दो से तीन दशकों में उची वाशिक वध, दर के बावजूद विकास, शील देशों में बक्रियों की संख्या में निरंतर व्रिद भी, इनके सामाजिक और आर्थिक महत का दर्शाती है